हलो वेलकम बैक तो माई चैनल मुवेंट्स एंजर्णी ऑफ निजाम थान में दोस्तो आफ सभी का स्वागत हैं दोस्तो आज मैं आपको दिखाऊंगा बॉल्यूड फिल्मी जगत के अंदर नाकाबंदी कैसे होती है यह पुलिस की नाकाबंदी तो चलिए मेरे साथ में आप और निजाम खान में आप सभी दोस्तों का स्वागत है दोस्तो आज मैं बताओंगा फिल्म लाइन के अंदर नाकाबंदी कैसे होती है और किस तरह से उसको सेट करते हैं सेटिंग वाले किस तरह से उसको सेट अप किया जाता है तो सारी चीज़े में आपको दिखाऊंगा चलिए मैं आपको लेकर चलता हूं कि वो सारी चीज़े जो नाकाबंदी में यूज होती है दोस्तों यह जीब है जो ओरिजिनल पुलिस की जीब नहीं है बलके यह फिल्म लाइन की हाईर कीवी जीब है दोस्तों और यह जो है क्रेन है जो क्रेन के उपा कैमरा मैन बैठा ह है और नीचे यह एडी वगरा टैनले तो दोस्तों पूरा सेट अप और पूरी आपको शूट दिखाऊ दोस्तों यह देखिए पूरा लिपार्टमेंट या नहीं को अंजाम देते हैं और उसको बहुत अच्छे बहु भी करते हैं फिलाल इस वाग यह जीब को डेकोरेट क वे तो इसको पूरा करते हैं करने के बाद जब वाब तयार हो आती तो आपको लगएगा कि यह जो है कि स्टेट की पुलीस है यहां की यह तो द्वस्तों यह फिलाल यहां पे सारो लोग लगए और यह दो बैरिगेट रखे हैं दोस्तों यह बैरिगेट इस बात का इंडी और पूरा सेट अब लगाया यहां पर देखिए यह खड़ी हुए जेनरेटर है ताकि पावर इसको मिल सके और यह अपने शूट को बहुत भी बड़े अच्छे अंदाज में कर सके दोस्तो एक्षी में टॉप से शॉट इसे लगाते हैं कि वहाँ पर जापे नाकाबंदी का सेट अप लगा हुआ है तो टॉप से जब लेंगे तो आपको वहाँ पर बैरिगेट प्लिस वाले और वहाँ पर जो गाड़ी आने जाने की जितनी भी चीज़ें हैं सब वो दिखे यानि पूरा आपको लुक ऐसा लगेगा है कि हाँ वाके में इस वग नाकाबंदी और वाके में ओरिजिनल जैसी लगती है तो दोस्तों यह भी मैं आया वहाँ पर यह इस वक मैं मडाइलेंड मड में सुतारवाडी के आगे एक सुचक भंगला है तो वहाँ पर पूरा राइट में इतनी पार्किंग रहती है वहाँ पर सब दिखा रहे हैं और राइट सैट में दोस्तों खड़ा है इसको बोलते हैं स्कीमर और यहां से फिलाल मैंने आपको एक लांग वाइड शॉट दिखा रहा हूं कि सारे लोग पूरे इंदिजा में लगे हुए हैं लाइ वो उनसे डिसकेशन करने के बाद शॉट लगाते हैं और फिर जब सेट पे जब आते हैं कैमरा ओन होता है मर्ड की शान और शॉकत भी मैंने कर लाओ आपको दोस्तों दिखाए दें एक्शन में मर्ड यह जो मुंबई मारिश्टा मलाट के अंदर मलाट वेस्ट में मर्ड जो लोकेशन है दोस्तों यह पूरा मर्ड जो है जादा तर शुटिंग का ही प्लेस बना दिएगा यहां पे बहुत सारी लोकेशन बंगले ओफिस वगरा बहुत सारी चीज़े यहां पे तो मैंने का यहां की जरा जरा ग्री यह लोकेशन भी आपको दिखा दें आप मर्ड में कहीं पर भी जाएंगे तो आपको हरियली दिखेगी क्योंकि यहां पे जाद अतर पेड़ है और इसके नारियल के पेड़ है और बहुत सारे भी तो जिसके वेजे से पूरा मर्ड जो को रिकॉर्ड कर रहे हैं और दो मॉनिटर जो है रिकॉर्ड के पास रहते हैं दोस्तों दो मॉनिटर जो है अपने डारिक्टर साब के पास रहते हैं जो मॉनिटर में आप देखते रहते हैं कि इसके इंतर क्या-क्या चीज़ है तो यह मैंने जूम किया दिखिए क्या पूरा भरपूर मौलाइब और चेक नाके के ओपर सारे लोग खड़े वें अपनी परी गाड़ें लेके यह देखिए कैमरा मैन भी हो रफतार से जह कैमरे में शॉट ले रहे हैं और इसको जूम कर रहे हैं और साइड में यह फोकस ले रहे हैं की आर्टिस जो आ रहे हैं तो उनको भी फोकस करना है यह कैमरे मैन है और दोस्तों यह देखिए यह फिलाला भी जो होँआ पे क्या ज़्रोध परड़ी उसके लिए जाकर आप अभी रेलसल वगारा चालू है और मैं दिखाता हूं भी आपको कि यह देखिए यह कैमरे मैन को मैंने दिखाया इनके पास जो camera रहुता है इसमें लेंस बड़े ही जबर्दस होते हैं यानि कितनी भी दूर प्याटिस अगर होगा तो लेंस चेंज करते रहें एक लेंस से काम भी नहीं होता दोस्तु कई लेंस चेंज करना पड़ते हैं दोस्तो हर डिपार्टमेंट के बारे में आपको बताता रहा है तो अगर अबी तक मेरे चैनल आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किए जल्दी से मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब किए नेक्स फीडियो में फिर आपसे मेरी मुलाकाद हो क्यों नए चीज़ ले क्या होगा और अपना खायल रखे अपने माता पत्यागा खायल रखे दोस्तों खायल रखे परोसियों का एक दूसरे की इस्ज़त करिए ओके बाय दोस्तों